48 साल पहले 15 अगस्त 1975 को फिल्म शोले सिनेमागरों में रिलीज हुई थी फिल्म को बनने में 6 साल लगे थे फिल्म का बजट 1 करोड से बढ़कर 3 करोड हो गया था किसी को उम्मीद नहीं थी कि फिल्म अच्छा बिजनेस करेगी हुआ भी ऐसा ही शुरुआत के कुछ दिनों तक फिल्म की कमाई निराशा जनक थी मगर धीरे धीरे माउथ पबलिसिटी से फिल्म ने ऐसी रफ्तार पकड़ी की कमाई के नए रिकॉर्ड बना दिये फिल्म ने 35 करोड की कमाई की 20 साल तक इसकी कमाई का रिकॉर्ड कोई फिल्म नहीं तोड़ पाई अब फिल्म शोले का दुसरा भाग दर्शकों के बीच आने वाला है जिसमें टाइगर श्रॉफ और आजय देवगन मुख्य भूमिका में दिखेंगे जिसमें वाला है जिसमेंगे प्रेगर इसकी कमाई तक रवूमिका की वाला है वाला है जिसमें मुख्य करोगर है जिसमें देखेंगे जिसमें प्र्म नेंवगन कर दो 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 कर